हाई वीडियो को लाइक शेर करें और चानल को सब्सक्राइब भी तरूर करें आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं रात को सोने से पहले स्कीन का ऐसे रखे खायाल ताकि आपका चेहरा हमेशा दमकता रहेगा और नहीं दिखेंगे एजिंग के निशान हमारी बीजी जिंदेगी में स्कीन और बालो का ख्याल रखना बहेद जरूरी है आज कल हर कोई अपने चेहरे पर अच्छे प्रोड़क्स यूज करता है तो कई घरेलू तरीके अपनाता है ताकि उनकी स्कीन हमेशा जवा रहे लेकिन इस दोरान आपको इस बात का ध्यान भी देना है कि आपको केवल उसका ख्याल दिन में ही नहीं रखना है बलकि रात में भी आप ठीक उसी तरह अपने चेहरे की केर करें जैसे आप उसकी देखभाल दिन में करते हैं स्कीन को सबसे दा आराम रात में मिलता है ऐसे में उसकी केर अच्छे से करे ताकि आपके स्कीन की सुन्दरता हमेशा बनी रहे हर कोई ता उम्रे खुबसूरत और जवान दिखना चाहता है लेकिन स्कीन की बहतर देखबाल ना होने के कारण 30 साल की उम्रे के बाद एजिंग क करके जीवन्त बनाती है इसलिए सोने से पहले रोजाना इनकी देखबाल करनी चाहिए हमारी वैस जिंदेगी में स्कीन की देखबाल बहुत जरूरी है और इसके लिए आपको बहुत जादा मैनत भी नहीं करनी है बस घर के कुछ आसान उपायों से आप अपने स्कीन को सु पर कैसे करें पहला है स्कीन को अच्छे तरह साफ करें रात में सोने से पहले मेक अप न हटाने या तवज़ा की सफाई न करने से रोम छिदर बंध हो जाते हैं इससे चेरे में मुहा से आने लगते हैं इसलिए सोने से पहले स्क्रब या फेश वोट से अपने चेरे की अच किरी को नहीं बचना चाहता है सोने से पहले वाटर बेस्ट या ओइल फ्री मॉश्यराइजर का यूज करें इसके साथ ये हाथ और पैरों में बॉड़ी लोशन या फिर हैंड क्रीम लगाएं ये स्किन को हाइड्रेट करता है और सुबह उटने पर आपकी तवचा कोमल और स्पोर्ट ट्रीटमेंट के लिए राज का समय बहतर होता है ये ट्रीटमेंट मुहासे और डाग धपो को दूर करने में मदद करता है रात को सोने से पहले मुहासो पर टी ट्री ओईल लगाएं इससे स्कीन की सूजन दूर हो जाती है इसके अलवा रात में ब्लेमिश सीरम लगाना भी फायदेवन थे बाद में हातो और नाखुन की करेद एक भाल हातों पर बढ़ती उम्रे के लक्षन सबसे पहले नजराते हैं रात में सोने से पहले किति अच्छे क्रीम से हातों को अच्छी तरह मौशराइज करें शाती नाखुन उपर बादाम का तेल या वैस चाहती है तो हर देन इनकी देख भाल करें रात में सोने से पहले पलकों और भोव पर कैस्टर ओइल लगाए इससे इनकी गोत अच्छी होती है और लास्ट में हैं बालों की चोटी बना कर सोए बालों को स्वस्त और मजबूत रखने के लिए सोने से पहले चोटी बना कर सोए दरसल रात में खिचाव या रगड के कारण सबसे दिख बाल डैमेज होते हैं चोटी बना कर सोने से बाल कम तूटते हैं और सुबह उटने पर उलचते नहीं हैं रात में सोने से पहले इन तरगी को से अपने स्कीन को पैमपर करने से समय से पहले एजिंग के लक्षन नहीं दिखते हैं इसके साथ ही स्कीन भी खुबसूरत और जवान रहती हैं आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग